आजे पुत्री क्या देख रहे हैं आप लोग और कैसे इंपेक्ट पढ़ रहा है पूरे आपके जीन मेरे पापा हमेशा कहते थे कि बेटा आज ने तो कल तो यह लोग में को फसाए गई जाहे कोई भी रीजन हो क्योंकि पापा का निकलना भी बंद हो गया था हम लोग को भी पापा हमेशा कहते थे कि निकलो सफ़ाने से निकलो ज़ौती है तो मत निकलो चली हो ब्रदेश का तो यहाथ में पूरी मशीनरी it वो चाहे तो किसी को भी परिशान कर सकता है, तबाह कर सकता है, मतलब हर तरह से टॉर्चर कर सकता है, तो यह उसी का एक कियावा काम है और आप लोग सब जानते कि अभी बंगॉल और जार्कान गवर्मेंट कितनी अच्छी तरीके से साड़कार्ट पे काम कर रही है, और एक आपस में दूसरे की सरकारे बचा रहे हैं अगर मेरे पापा इतनी है तो हम लोग को फैमिली आज फैमिली हमें कोई प्रॉब्लम यह आप से जाज करवा लीजे हम लोग सब को उपरेट करेंगे लेकिन ऐसे बस फैब्रिकेट करके एविडेंस जितना हमें पता चला है सारे व सुना है आप अगर ध्यान से सुनोगो तो उसमें लेडी के आवास बार बार आ रही है और बिस हां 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 कर देने कम यह मतलब नहीं कि अगर आपने गल्ती नहीं की तो आप लोग क्यों डर रहे था आप क्यों पैसा देना चाहतें से बिलकुल एडी ने ले लिया हम लोग जितना पता चला मेरे पापा को बहुत परिशान किया गया है उन्हें खाना भी नहीं दिया जा रहा था हम जब लेके जाते थे मैं भी गई थी कलकता तो वो भी नहीं दिया जाता था मैं बार बजे मैं और मेरी मदर जाते थे बार बजे तो उसके बाद हमें छे बजे मिलन उसे बगल में बैठा थे कभी भी हमें दो मिनिट का भी बात नहीं करने दिया तो उसे पता चल रहा था कि वो किसी प्रेशर में हैं वो कुछ उनके हिसाब से बात करने के लिए तो बस वही है मैं उनकी बेटी हूं रुचित्रा मेरा अभी 15 दिन पहले ही सिय क्लियर हुआ था अभी जब रिजल्ट आया था पापा ने इस फेस्बुक पे डाला था कि मेरी बेटी सिय बन गई अभी 15 दिन खुशी भी नहीं बना है तब तक यह घटना गटी